तो कैसे हो, सब सही है? तो देखो, इस कोविड के कारण सभी को चल रहा है ऑनलाइन क्लासेस, और ऑनलाइन क्लासेस के लिए एक डिसेंट फ़ोन होना ज़रूरी होता है जिससे आप क्लासेस अटेंड कर पाओ। मैं उन लोगों का बात नहीं कर रहा हूँ जो क्लासेस अटेंड नहीं करते हैं, लेकिन हाँ, अगर आपको क्लासेस अटेंड करना है तो एक डिसेंट फ़ोन होना तो ज़रूरी होता है। लेकिन एक डिसेंट फ़ोन आपको कितने मिलता है? सात आठ नौ हज़ार के अंदर। लेकिन आज की इस वीडियो में जो हम लोग फ़ोन के ऊपर बात करने वाले हैं वो आता है इन्फिनिक्स की तरफ से, जो आपको छः हज़ार में ना बहुत ही कमाल का फ़ोन दिलाता है। वेट इन्फिनिक्स का फ़ोन है, ख़राब नहीं है, बहुत ही कमाल के पावर के साथ में आने वाला है, क्योंकि बड़ी बैटरी, बड़ा डिस्प्ले और बहुत ही अमेजिंग डिज़ाइन के साथ में आएगा। हालांकि एक हज़ार ऊपर में आपको माइक्रोमैक्स का भी फ़ोन मिल जाएगा, लेकिन बहुत सी लोग ऐसे हैं जो अपने बजट को क्रॉस नहीं कर सकते हैं। अगर आपका छः हज़ार का बजट है ना, तो इस वीडियो को टिल द एंड देखना, डेफिनेटली ये फ़ोन आपके लिए बहुत ही कमाल का हो सकता है। अगर आपको एक ऑनलाइन क्लासेस के लिए या एक डिसेंट फ़ोन चाहिए जो डे टू डे यूजेज में आपका मदद कर दे छः हज़ार के अंदर, जिसमें आपको स्मार्टफोन होना चाहिए और क्या, तो वीडियो में बने रहना। आज की वीडियो में इसी फ़ोन के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, कब मिलने वाला है, क्या मिलने वाला है और कितने प्राइसिंग में मिलने वाला है और कैसा दिखने वाला है। तो चलो फिर शुरू करें। हाँ, तो चलो बात करते हैं इस फोन के कुछ बेसिक स्पेक्स के ऊपर, लेकिन नाम तो पहले जान लो। यह है इन्फिनिक्स का स्मार्ट एच डी, जिसमें आपको स्पेसिफिकेशन ना बहुत ही कमाल का देखने को मिलते हैं प्राइस को अगर आप कंपेयर करोगे तो। तो बात करते हैं कुछ बेसिक स्पेक्स के ऊपर। मतलब ऑनलाइन क्लासेस तो बहाना है, तुम्हें नया फ़ोन मंगवाना है, कोई बात नहीं। बात करते हैं कुछ बेसिक स्पेक्स के ऊपर। तो 6.1 इंचेस का एच डी प्लस वाला डिस्प्ले है जो आपको वाटर ड्रॉपलेट नॉच के साथ में आता है। हालांकि इसमें आपको आई पी एस डिस्प्ले नहीं देखने को मिलेगा, टी एफ टी पैनल है, लेकिन 500 नीट्स के साथ में आता है। 500 नीट्स का ब्राइटनेस है जो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट होने वाला है। तो देखो, नो डाउट इस प्राइसिंग में आपको डिस्प्ले इतना ही मिलता है, बहुत ही डिसेंट डिस्प्ले है जो बहुत ही अच्छा रहने वाला है प्राइस के अकॉर्डिंग बात करें तो। तो बात करते हैं वाटर ड्रॉपलेट नॉच के अंदर आपको एक सेल्फी Camera मिलेगा, अभी तक पता नहीं चला है आठ मेगापिक्सल या पाँच एम पी का Camera के साथ में हो सकता है, मैं आपको क्लेरिफाई आगे कर दूंगा। बैक साइड में आपको देखने मिलता है सिंगल Camera का सेटअप, लेकिन देखने में लगता है ट्रिपल Camera है, लेकिन है सच में ये एक सिंगल Camera का सेटअप। एक आपको इसमें एलईडी फ्लैश भी देखने को मिलता है, और हाँ, फ्रंट में भी आपको सेल्फी फ्लैश मिल जाता है जो नाइट सेल्फीज क्लिक करवाने में बहुत ही मदद कर देगा। सबसे अच्छी बात क्या है, इस फोन का डिज़ाइन बहुत ही मुझे पर्सनली अच्छा लगा है। प्राइस को अगर आप देखो तो डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव्ड है और बहुत ही न्यू डिज़ाइन के साथ में ये फ़ोन आ जाता है। सबसे अच्छी बात क्या है, इन्फिनिक्स के फ़ोन में आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को नहीं मिलता है, मतलब दो सिम कार्ड प्लस एक एसडी कार्ड लगा पाओगे जो बहुत ही अच्छा हो जाएगा, मतलब आपको स्टोरेज का कभी भी इस फोन में प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। साथ में इस फोन में आपको मिलता है दो जीबी की रैम, बत्तीस जीबी की इंटरनल स्टोरेज। अभी आप देखो तो मार्केट में दो जीबी की रैम, सिक्सटीन जीबी की इंटरनल स्टोरेज मिलता है इस प्राइसिंग में, लेकिन इन्फिनिक्स आपको बत्तीस जीबी की आपको इंटरनल मेमोरी दे रहा है जो बहुत ही इनफ होने वाला है। एंड्रॉयड गो एडिशन पे ये काम करेगा, क्योंकि गूगल भी सजेस्ट करता है दो जीबी रैम वाले फ़ोन्स में एंड्रॉयड गो एडिशन ज़्यादा बेटर होगा। तो देखो, पर्सनली बोलो तो ऑनलाइन क्लासेस के लिए फ़ोन इनफ होने वाला है, डिज़ाइन भी अच्छा है जो बहुत ही अच्छा इस फ़ोन का यूएसपी बना देता है। आप इस फ़ोन को ले सकते हो। साथ में इस फ़ोन का एक और बड़ा फीचर क्या है कि इसमें आपको पाँच हज़ार मिली एम्पियर की मैसिव बैटरी का सपोर्ट मिलता है, मतलब बैटरी बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, आराम से आपको एक से दो दिन निकाल देगा। साथ में पाँच वोट का चार्जिंग भी आपको देखने मिलता है। हालांकि स्लो है लेकिन दस वोट का चार्जिंग ये सपोर्ट करता है। पाँच वोट का चार्जर बॉक्स में आपको दिया गया है। टाइप सी पोर्ट नहीं है, माइक्रो यूएसबी केबल के साथ में आता है। साथ में इसमें आपको देखने मिलता है सबसे अच्छी बात क्या है, फिंगरप्रिंट स्कैनर। जी हाँ, बैक में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। मतलब छः हज़ार की प्राइसिंग में कोई भी ऐसा फ़ोन नहीं है जो आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दे रहा हो, लेकिन इन्फिनिक्स आपको प्रोवाइड कर रहा है जो बहुत ही इनफ रहने वाला है, बहुत ही अच्छा रह जाएगा, जो बहुत ही कमाल की बात है। एंड्रॉयड टेन और गो एडिशन पे रन करेगा, जैसे कि मैंने आपको बता दिया था। हाँ, अब बात करते हैं इस फोन के परफॉर्मेंस डिपार्टमेंट के ऊपर, जिसके लिए आप रुके पड़े हो। बता रहा हूँ बता रहा हूँ तो सांस तो लेने दो। तो इसमें आपको देखने मिलता है मीडियाटेक का हीलियो ए ट्वेंटी का प्रोसेसर। हालांकि ये प्रोसेसर गेमिंग प्रोसेसर नहीं है, आप इतना गेम इसमें नहीं प्ले कर पाओगे। पबजी सी ओ डी थोड़ा मोड़ा लैग करेगा, लेकिन आप प्ले कर पाओगे। ए ट्वेंटी आपको वन पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर है, जो डिसेंट इनफ होगा डे टू डे यूजेस के लिए। हाँ, तो प्रोसेसर आपको डिसेंट इनफ देखने को मिल जाएगा। एक यूट्यूबर ने बोला था कि इसमें आपको फोर जी का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, थ्री जी का सपोर्ट देखने को मिलेगा। भाई थोड़ा तो दिमाग लगा लो यार, फोर जी फ़ोन अभी इन्फिनिक्स लॉन्च करेगा, थ्री जी क्यों लॉन्च करेगा? दो हज़ार बीस चल रहा है तो थ्री जी फ़ोन क्यों कोई लेगा? तो ऑनलाइन क्लासेस के लिए फ़ोन है तो थ्री जी का सपोर्ट कैसे? मतलब फोर जी तो डेफिनेटली इस फ़ोन में होगा ही। बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे इन्फिनिक्स के स्मार्ट एच डी में आपको फोर जी का सपोर्ट मिलेगा ना? डेफिनेटली यार, फोर जी ही फ़ोन है तो फोर जी का सपोर्ट आपको क्यों नहीं देखने को मिलेगा? तो कुछ इस तरह का आपको इन्फिनिक्स का स्मार्ट एच डी देखने को मिल जाएगा। प्राइसिंग के ऊपर बात करूँ तो पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे में ये फ़ोन आपको मिलने वाला है। सोलह तारीख को ये फ़ोन लॉन्च होगा फ्लिपकार्ट के अंदर। उसके बाद आप सेल में जाके इस फ़ोन को परचेज कर पाओगे, जो बहुत ही अमेजिंग बात हो जाएगा। तो देखो, इन्फिनिक्स का स्मार्ट एच डी आपको बहुत ही डिसेंट इनफ फ़ोन है ऑनलाइन क्लासेस के लिए, डे टू डे यूज़ के लिए। इतना हाई लेवल वाला भी आप इसमें परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट मत करना, लेकिन हाँ, डे टू डे यूज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करने वाला है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, ज़रा कमेंट करके जरूर बताना, और क्या आपको पसंद आया ये फ़ोन वो भी कमेंट कर सकते हो। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है ना तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा माइक्रोमैक्स का इन वन बी भी ले सकते हो आप, जो थोड़ा ज़्यादा बेटर हो जाएगा इस फ़ोन से। तो उस फ़ोन की तरफ भी आप जा सकते हो, उसमें भी आपको बहुत ही कमाल का पावर मिल जाएगा। एक हज़ार लेकिन एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे में वो फ़ोन आपको मिल जाता है। तो इन्फिनिक्स का स्मार्ट एच डी कुछ इस तरह का आता है पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे के अंदर। ये भी फ़ोन बहुत ही अच्छा है अगर आपका बजट छः हज़ार के अंदर है तो। तो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ, घंटी बटन को टन से बजाना मत भूलना। और कोई भी सवाल या सुझाव हो तो यहाँ पे इंस्टाग्राम आ रहा होगा, आप कुछ भी आके यहाँ पे पूछ सकते हो। तो ठीक है व्यूअर्स, मिलते हैं, चल करते हैं अपने ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.